नमस्तार फ्रेंड्स आप सभी के बीजाकर आज एक अलग ही खुशी महसुस कर रहा हूँ शायद ऐसी खुशी बहुत रहरों के जनुब पर जब तन मन खुश्यों से भर गया हूँ और व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी गटना गरती है कि वो बेसबरी हावी हो जाती है इस बार मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है इतनी बेसबरी मैं साथ आफ्रीका में था फिर ग्रीश का कारकम था तो वहाँ चला गया लेकिन मेरा मन पूरी तरह आपके साथ ही लगा हुआ था लेकिन कभी के भी लगता है कि मैं आप लोगों के साथ अन्याय कर देता हूँ बेसबरी मेरी और मुसीबत आपकी इतनी सभेरे सभेरे आप सबी को और इतना ओर टाइम लेकिन बस मन कर रहा था जाओं आपको नमन करो आपको दिक्कत ही होगी लेकिन मैं भारत में आते ही जल्द से जल्द आपके दर्शन करना चाहता था आप सब को सेल्द करना चाहता था सेल्द आपके परिशन को सेल्यूट आपके धैरिय को सेल्यूट आपकी लगन को सेल्यूट आपकी जीवर्ता को सेल्यूट आपके जज़िवे को आप देश को जिस उंचाई पर लेकर गए है ये कोई साधारन सफलका नहीं है यानन्त अंतरिछ में भारत के बैज्यानिक सामर्थ का संखनाद है । India India is on the moon we have our national pride place on the moon हम वहां पहुचे जहां कोई नहीं पहुचा था हमने वह किया जो पहले कभी किसी ने नहीं किया था ये आज का भारत है निर्भिक भारत जुजारू भारत ये वह भारत है जो नया सोचता है नए तरीके से सोचता है जो डार्ग जोन में जाकर भी दुनिया में रोशनी की किरन फैला देता है 21 सदी में यही भारत दुनिया की बड़ी बड़ी समस्याओं का समाधान करेगा मेरी आँखों के सामने 23 अगस का वो दिन वो एक एक सेकंड बार बार घुम रहा है जब तचडाउन कंफर्म हुआ तो जिस तरह यहां इस्रो सेंटर में फुरे देश में लोग उछल पड़े वो द्रश्य कौन भूल सकता है कुछ मृतियां अमर हो जाती है वो पल अमर हो गया वो पल इस सदी के सबसे प्रेणा दाईक्षणों में से एक है हर भारतिय को लग रहा था कि विजय उसकी अपनी है खुद महसूस करता था हर भारतियों को लग रहा था कि जैसे वो खुद एक बड़े एक्जाम में पास हो गया है आज भी बढ़ाईयां दी जा रही है संदे से दी जा रहे हैं और ये सब मुम्किन बनाया है आप सब ने आप ने देश के मेरे वेज्ञानिकों ने ये मुम्किन बनाया है मैं आप सब का जितना गुर्णान करूँ वो कम है मैं आपकी जितनी सराना करूँ वो कम है साथियों मैंने वो फोटो देखी जिसमें हमारे मून लेंडर ने अंगत की तरफ चंद्रमा पर मजबूती से अपना पैर जमाया हुआ है एक तरफ दिक्रम का विश्वास है तो दूसरी तरफ पज्ञान का पराक्रम है हमारा प्रज्ञान लगातार चंद्रमा पर अपने पद्चिन्न छोड़ रहा है अलग-अलग कैमरों से ली गई जो तस्वीरे अभी रिलीज हुई और मुझे देखने का सौफागी मिला वो अद्भूत है मानव सब्धता में पहली बार धरती के लाखों साल के इतिहास में पहली बार उस्थान की तस्वीर मानव अपनी आँखों से देख रहा है और यह तस्वीर दुनिया को दिखाने का काम भारत ने किया है आप सभी बैज्ञानी को ने किया है आज पूरी दुनिया भारत की साइन्टिफिक स्पिरिट का हमारी टेक्नोलोजी का और हमारे साइन्टिफिक टेंप्रमेंट का लोहा मान चुकी है चंद्रयान महावियान सिर्फ भारत की नहीं बलकि पूरी मानवता की सफलता है हमारा मिशन जिजख छेतर को एक्ष्प्लोर करेगा उससे सभी देशों के लिए मून मिशन्स के नए रास्ते खुलेंगे ये चांद के रहश्यकों तो खोलेगा ही साथ ही धर्ती की चुनोतियों के समाधान में भी मदद करेगा आपकी सफलता के लिए मैं एक बार फिर सभी वज्यानिकों को टेकनीशियंस इंजीनियर्स और चंद्रियान महाभियान से जुड़े सभी सदश्यों को बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनों आप जानते हैं कि स्पेस मीशन्स के तच्डाउन पॉइंट को एक नाम दिये जाने की बेज्यानिक परमपरा है चंद्रमा के जिस हिस्चे पर हमारा चंद्रियान उत्रा है भारत ने उस थान के भी नामकरण का फैसला लिया है जिस्थान पर चंद्रियान थी का मून लेंडर उत्रा है अब उस पॉइंट को अब उस पॉइंट को शीव शक्ति के नाम से जाना जाएगा शीव में मानवता के कल्यान का संकल्प समाहित है और शक्ति से हमें उन संकल्पों को पूरा करने का सामर्थ मिलता है चंद्रमा का शीव शक्ति पॉइंट थिमालय से कन्या कुमारी से जुड़े होने का बोत कराता है हमारे रुश्यों ने कहा है ये न ये न कर्मान्य पसो मनिश्णो यग्जे कुणवन्ती विद्देशु थी रहा यद्पुर्व यक्षमंतह प्रजानाम तन्मे मनह सिर्शंकल्पमास्तु अर्थात जिस मन से हम कर्तव्य कर्म करते हैं विचार और विज्ञान को गती देते हैं और जो सब के भीतर मौजूद है वो मन, शुप और कल्यानकारी संकल्पों से जुड़े मन के इन सुप संकल्पों को पूरा करने के लिए शक्ति का अचिरवा धनिवारी है और ये शक्ति हमारी नारी शक्ति है हमारी माताएं बेहने है हमारी यहां कहा गया है सुरुष्टी स्थिती विनाशाना शक्ति भूते सनातनी अर्थात निर्मान से प्रले तक पूरी सुरुष्टी का अधार नारी शक्ति ही है आप समने देखा है चंद्रयान थ्री में देश ने हमारी महिला वज्यानिकों ने देश की नारी शक्ति ने कितनी बड़ी भूमी का निभाई है चंद्रमा का शिव शक्ति पॉइंट सद्यों तक भारत के इस वज्यानिक और दाथनिक चिंतन का साक्षी बनेगा ये शिव शक्ति पॉइंट आने वाली पीडियों को प्रेणा देगा कि हमें विज्यान का उप्योग मानवता के कल्यान के लिए ही करना है मानवता का कल्यान यही हमारा सुप्रीम कमिट्मेंट है साथियों एक और नाम करन काफी समय से लंबी थै चार साल पहले जब चंद्रयान टू चंद्रमा के पास तक पहुँचा था जहां उसके पदचिन पड़े थे तब यह प्रस्ताव था कि उस थान का नाम तैक किया जाए लेकिन उन परिस्थितियों में निर्णय लेने के स्थान पर हमने प्रान लिया कि जब चंद्रयान थी सफलता पुर्वक चांद पर पहुँचेगा तब हम दोनों पॉइंट का नाम एक साथ रखेंगे और आज मुझे लगता है कि जब हर गर तिरंगा है जब हर मन तिरंगा है और चांद पर भी तिरंगा है तो तिरंगा के सिवाए चंद्रयान तू से जुड़े उस्थान को और क्या नाम दिया जा सकता है इसलिए चंद्रमा के जुष्थान पर चंद्रयान तू ने अपने पदचिन्न छोड़े हैं वो पॉइंट अब तिरंगा कहलाएगा ये तिरंगा पॉइंट भारत के हर प्रयास की प्रेरणा बनेगा ये तिरंगा पॉइंट हमें सीख देगा कि कोई भी विफलता आखरी नहीं होती अगर द्रण इच्छा शक्ति हो तो सफलता मिलकर के ही रहती है यानि मैं फिर दोरा रहा हूँ चंद्रयान टू के प्रद्चिन जहां है वो स्थान आख से तिरंगा पॉइंट कहलाएगा और जहां पर चंद्रयान फ्री का मून लेंडर पहुचा है वो स्थान आख से शीव शक्ति पॉइंट कहलाएगा साथियों आज भारत दुनिया का चौथा ऐसा देश बन चुका है जिसने चंद्रमा की सत्र को छुआ है ये सभलता तब और अधिक बड़ी हो जाती है जब हम ये देखते हैं कि भारत ने अपनी यात्रा कहां से शुरू की थी एक समय था जब भारत के पास जरूरी तक्निक नहीं थी सहयोग भी नहीं था हमारी गिंती थर्ड बर यानि थर्ड रो में खड़े देशों में होती थी थर्ड बर थर्ड रो में खड़े हुए लोगों में होती थी वहाँ से निकल कर आज भारत दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थेववस्ता बना है आज प्रेड से लेकर टेकनोलोजी तक भारत की गिंती यानि पहली पुंक्ती एनि फर्स्ट रो में खड़े देशों में हो रही है यानि थार्ड रो से फर्स्ट रो तक इस यात्रा में इस रो इस रो जैसी संस्थानों की बहुत बड़ी भूमिका रही है आपने आज मेकिन इंडिया को चांद तक पहुचा दिया है मेरे परिवार जनों मैं आज आपके बीच आकर विशेश तौर पर देश वाचियों को आपकी मेहनत के बारे में बताना चाहता हूँ जो मैं बाते बता रहा हूँ आपके लिए नहीं नहीं है लेकिन आपने जो किया है जो साधना किया है वो देश वाचियों को भी पता होना चाहिए भारत के दक्षिन हिस्से से चंद्रमा के दक्षिनी दुरू तक चंद्रियान की ये यात्रा आसान नहीं थी मून लेंडर की सौफ लेंडिंग सुनिश्चित करने के लिए हमारे विज्ञानिकों ने इस्रो की रिसर्श फैसिलिटी में आर्टिफिशल मून तक बना डाला इस आर्टिफिशल मून पर विक्रम लेंडर को अलग-अलग तरीके से सर्फेस पर उतार कर उसका टेस्क किया गया था अब इतने सारे एक्जाम देकर हमारा मून लेंडर वहां गया है तो उसे सक्सेस मिलनी ही मिलनी थी साथियों आज जब मैं देखता हूँ कि भारत की युवापीडी साइंस को लेकर स्पेस को लेकर इनोवेशन को लेकर इतनी एनरजी से भरी हुई है तो उसके पीछे हमारे ऐसे ही स्पेस मिशन्स की सफलता है मंगलायन की सफलता ने चंद्रयान की सफलता ने गगनियान की तैयारी ने देश की युवापीडी को एक नया मिजाद दे दिया है आज भारत की छोटे छोटे बच्चों की जुबान पर चंद्रयान का नाम है आज भारत का हर बच्चा आप वैज्यानिकों में अपना भविष्य देख रहा है इसलिए आपकी उपलब्दी सिर्फ ये नहीं है कि आपने चांद पर तिरंगा लहराया लेकिन आपने एक और बड़ी उपलब्दी हासिल की है और वो उपलब्दी है भारत की पूरी की पूरी पीड़ी को जागरत करने की उसे नई उर्जा देने की आपने एक पूरी पीड़ी पर अपनी सफलता की गहरी चाप छोड़ी है आप से कोई भी बच्चा रात में जब चंद्रमा को देखेगा तो उसको विश्वास होगा कि जिस होसले से मेरा देश चांद पर पहुँचा है वही होसला वही जजबा उस बच्चे के भीतर भी है उस युवा के भीतर भी है आज आपने भारत के बच्चों में आकांग शाओं के जो बीज बोए है कल वह वट वृट्ष बनेंगे और विट्सिज भारत की निव बनेंगे हमारी युवा पीडी को निरंतर प्रणणा मिलते रहे इसके लिए एक और निर्ने लिया गया है 23 अगस को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फैराया उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस दे के रुप में मनाया जाएगा जब हर बार्ष नेशनल स्पेस दे साइन्स टेक्नोलोजी और इनोवेशन की स्पिरिट को सेलिब्रेट करेगा हमें हमेशा हमेशा के लिए प्रेरित करता रहेगा मेरे परिवार जनो आप भी जानते हैं कि स्पेस सेक्टर का जो सामर्थ है वो सेटलाइट लॉंच करने या अंत्रीस की खोच से कहीं ज़्यादा बड़ा है स्पेस सेक्टर की एक बहुत बड़ी ताकत है जो मैं देखता हूँ वो है इस अफ लिविग और इस अफ गवर्नन्स आज देश में स्पेस एप्लिकेशन्स को गवर्नन्स के हर पहलू से जोडने के दिशा में बहुत बड़ा काम हुआ है आप लोगों ने जब मुझे प्रधान मंत्री के रूप में काम करदाई तो दिया तो प्रधान मंत्री बंदे के बाद मैंने भारत सरकार के जोइंट सेक्रेटरी लिवल के अफिसर्स की स्पेश साइंटिस्ट के साथ एक वर्क्शॉप करवाई थी और इसका मकसद ये था कि गवर्नन्स में शासन व्यवस्ता में ट्रांस्फरंसी लाने में स्पेश सेक्टर की ताकत का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कैसे करे तब कीरण जी शायद हम लोगों के साथ काम करते थे इसी का नतीजा था जब देश ने स्वच्छ भारत अभ्यान शुरू किया सौचालयों का निर्मान शुरू किया करोडों घरों को बनाने का अभ्यान चलाया तो इन सब के मोनिटरिंग के लिए करोडों का निर्मान शुरू किया करोडों घरों को बनाने का अभ्यान चलाया तो इन सब के मोनिटरिंग के लिए उसकी प्रगति के लिए स्पेस साइंस ने बहुत मदद की आज देश में दूर दराज के इलेके में एजुकेशन कॉम्यूनिकेशन और हेल्थ सर्विसिस पहुंचाने में स्पेस सेक्टर की बहुत बड़ी भूमिका है इन दिनों आजादी के अमरुत महुत्सव के निमीत जो जिले जिले में अमरुत सरोबर बन रहे हैं उसका भी टैगिंग उसके भी मोनिटरिंग स्पेस के द्वारा ही हो रही है बिना स्पेस टेकनोलोजी के हम टैली मेडिसीन और टैली एजुकेशन की कलपणा तक नहीं कर सकते हैं स्पेस साइंस ने देश के रिसोर्सिस के अप्टिमम उडिलाजेशन में भी बहुत मदद की है हमारे देश के एग्रिकल्चर सेक्टर को ताकत देरे में मौसम का अनुमान लगा रहे में स्पेस सेक्टर जो मदद करता है वो देश का हर किसान जानता है आज वो देख लेता है अपने मोबाइल पर अगले सब्ता मौसम का क्या हला है देश के करोडों मच्छवारों को आज नाविक सिस्टिम से जो सटिक जानकारी मिल रही है वो भी आपी ही की देन है आज जब देश में बाड़ आती है कोई प्राकृतिक आपदा आती है भूकम पाता है तो हालात की गंबीरता का पता लगाने में आप सबसे पहले आगे आते हैं जब साइकलोन आता है तो हमारी सेटेलाइट्स उसका सारा रूट बताती है सारी टाइमिंग बताती है और लोगों की जान भी बतती है संपत्ती भी बतती है और सिरफ साइकलोन के कान जो संपत्ती बतती है न उसका अगर जोड लगा दे तो आज स्पेस का जो खर्टा है उससे वो ज्यादा हो जाता था हमारे पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान का अधार भी स्पेश टेक्नोलोजी है और आज जुनिया भारत के गतिशक्ती प्लेटफर्म का अध्यन कर रही है कि प्लानिंग और मेनेजमेंट में ये प्लेटफर्म कितना उप्योगी हो सकता है इससे प्रोजेक्ट के प्लानिंग, एज्जुएशन और मोनिटरिंग में काफी मदद मिल रही है समय के साथ बढ़ता हुआ स्पेश एप्लिकेशन का ये दायरा हमारे युवाओं के लिए आपर्चुनिटीज भी बढ़ा रहा है और इसलिए आज मैं एक सुझाओ भी देना चाहता है और मैं चाहूँगा कि आपके आहां से जो रिटाइड लोग है देश में काफी मदद कर सकते हैं अब ये मत बोलिएगा कि इतनी सुवे सुवे मोदी जी यहां आए है और कुछ काम भी दे करके जा रहे हैं साथियों मैं चाहूँगा कि इसरो केंद्र सरकार के विविन्न मंत्रा लए और राज्र सरकारें मिलकर गवर्नन्स में स्पेस टेक्नलोजी पर एक नेशनल हैकेथोन का आयोजन करें इस हैकेथोन में जादा से जादा युवा जादा से जादा उन्युवर्सिटी जादा जादा लवजवान वो शामीर हो जुड़े मुझे विश्वास हैं ये नेशनल हैकेथोन हमारी गवर्ननेंस को और प्रभावी बनाएगा देश वासियों को मोडन सॉलुशन्स देगा और साथियों आपके अलावा मैं अपनी युवा पीडी को एक और टास अलग से देना चाहता हूँ और हुमवर्ग की दिये बिना बच्चों को काम करने कम बजानी आता है आप सब जानते हैं कि भारत वो देश है जिसने हजारों वर्ष पुर्वही धर्ती के बाहार अनन्त अन्तरिष में देखना शुरू कर दिया था हमारे हाँ सद्यों पहले अनुसंधान परंपरा के आर्यभट ब्रह्मगुप्त वरामीर और भासकराचारी जैशे रिशी मनिशी हुए थे जब धर्ती के आकार को लेकर ब्रह्म था तब आर्यभट ने अपने महान ग्रंत आर्यभटिय में धर्ती के गुलाकार होने के बारे में विस्तार से लिखा था उन्होंने एक्सिस पर पुत्वी की रोटेशन और उसकी परीगी की गणना भी लिख दी थी इसी तरह सूर्य सिद्धांत सूर्य सिद्धांत जैसे ग्रंतों में भी कहा गया है सर्वत्रैव मही गोले स्वस्थानम उपरिस्थितम मन्यन्ते खेयतो गोलस तस्यक्व उर्द्वं ववादः अर्थात पुत्वी पर कुछ लोग अपनी जगह को सबसे उपर मामते हैं लेकिन ये गोलाकार पृत्वी तो आकास में स्थीत है उसमें उपर और नीचे क्या हो सकता है ये उस समय लिखा गया था ये तो मैंने ये सिर्फ एक स्लोग बात बताया है ऐसी अंगिनत रचनाएं हमारे पुरवजों ने लिखी हुई है सूर्य, चंद्रमा और पृत्वी के एक दूसरे के बीच में आने से ग्रहन की जानकारी हमारे कितने ही ग्रंथों में लिखी हुई पाही जाती है पृत्वी के अलावा अन्य ग्रहों के आकार की गंडाएं उनके मूमेंट से जुड़ी जानकारी भी हमारे प्राचीन ग्रंथों में मिलती है हमने ग्रहों और उपग्रहों की गती को लेकर इतना सुक्ष्म गंडाएं करने की वो काबिलियत हासिल की थी कि हमारे हां सेक्रों वर्ष आगे के पंचांग यानि केलेंडर्स बनाई जाते थे इसलिए मैं इसे जुड़ा एक तास्क अपनी नई पीड़ी को देना चाहता हूं स्कूल कॉलेज के बच्चों को देना चाहता हूं मैं चाहता हूं कि भारत के सास्त्रों में जो खगोलिये सुत्र है उन्हें साइन्टिफिकली प्रूव करने के लिए नए सिरे से उनके अध्यन के लिए नई पीड़ी आगे आएं ये हमारी विरासत के लिए भी जरूरी है और विज्ञान के लिए भी जरूरी है आज जो स्कूल के कॉलेज के युनिवर्सिटिज के स्टूडेंट्स है रिसर्कर्स है उन पर एक तरह से ये दोहरा दाईत्व है बारत के पास विज्ञान के ग्यान का जो खजाना है वो गुलामी के लंबे कालखन में दब गया है छिप गया है आजादी के इस अमरित काल में हमें इस खजाने को भी खंगालना है उस पर रिशर्च करनी है और दुनिया को भी बताना है दूसरा दाईत्व ये कि हमारी युवा पीड़ी को आज के आधुनिक विज्ञान आधुनिक टक्लालोजी को नए आयाम देने हैं समंदर की गहराईयों से लेकर आसमान की उंचाई तक आसमान की उंचाई से लेकर अंत्रिख की गहराई तक आपके लिए करने के लिए बहुत कुछ है आप डीप अर्थ को भी देखिए और साथ ही दीप सी को भी एक्स्प्लोर करिए आप नेक्स जनरेशन कम्प्यूटर बनाईए और साथ ही जेनेटिक एंजिनेरिंग में भी अपना सिक्का जमाईए भारत में आपके लिए नई संभावनाओं के द्वार लगातार खुल रहे हैं 21 सदी के इस कालखन में जो देश साइन्स और टेक्नोलोजी में बड़त बना ले जाएगा वो देश सबसे आगे बढ़ जाएगा साथ क्यों आज बड़े बड़े एक्सपर्स कह रहे हैं कि अगले कुछ वर्षों में भारत की स्पेस इंडिस्ट्री एक बिलियन डॉलर से बढ़कर सिक्स्टीन बिलियन डॉलर की हो जाएगी सरकार भी इस बात की गंबीरता को समझते हुए स्पेस सेक्टर में लगातार रिफार्म कर रही है हमारे युवा भी कमर कसकर तयार है आपको जानकर सुखद आश्यरे होगा कि पिछले चार साल में स्पेस सेक्टर में काम करने वाले स्टार्ट अप की संख्या चार से बढ़कर करीब करीब डेड़ सो हो गई है हम कल्पना कर सकते हैं कि अनन्त आकाश में कितनी अनन्त संभावना है भारत का इंतजार कर रही है वैसे कुछ दिन बाद एक सितंबर से माई गौव हमारे चंद्रियान विशन को लेकर बहुत बड़ा क्वीट कॉम्पूटेशन लॉंच करने वाला है हमारे देश के स्टूडेंस इससे भी शुरुवात कर सकते हैं मैं देश भर के स्टूडेंस से आगरा करूँगा कि आप सभी बड़ी संख्या में इससे जुडे मेरे परिवार जनो देश की भावी पीडी को आपका मारदर्शन बहुत आवशक है आप जो इतने सारे इंपोर्टन विशन्स पर काम कर रहे हैं वो आने वाली पीडी ही आगे ले जाने वाली है आप उन सभी के रोल मोडल है आपकी रिसर्च और आपकी वर्षों की तपस्या महनत ने साबित किया है कि आप जो ठान लेते हैं वो आप करके दिखाते हैं देश के लोगों का विश्वास आप पर है और विश्वास कमाना छोटी बात नहीं होते हैं दोस्तों आपने अपनी तपस्या से विश्वास कमाया है देश के लोगों का आशिरवाद आप पर है इसी आशिरवाद की ताकत से देश के प्रतिहिसी समर्पन भाव से भारत साइन्स एंड टेक्लोलोजी में ग्लोबल लीडर बनेगा और मैं आपके बीच बड़े विश्वास के साथ बताता हूँ इनोवेशन के हमारी यही स्पिरिट ही 2047 में दिख्षित भारत के सपने को साकार करेगी इसी विश्वास के साथ मैं फिर एक बार आप सब के दर्शन करके पावन हुआ हूँ देश्वासी गवरों से भरे हुए हैं सपने बहुत तेजी से संकल्प बन रहे हैं और आपका परिश्वम उन संकल्प को सिध्धी के तक ले जाने के लिए बहुत बड़ी प्रेना बन रहा है आपको जितनी बढ़ाई दू कम है जितना अभिननन करू कम है मेरी तरफ से करोरो करोरो देश्वासियों की तरफ से दुनिया भर की साइन्टिफिक कम्यूनिटी की तरफ से अनेक अनेक धन्यवाद बहुत बहुत शुबकामना है भारत माता की धन्यवाद अन्यवाद बहुत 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 है कि तो भारत माता की जय जयकार लगाए गए पीम मोदी की ओर से सीधी तस्वीरे आपको दिखा रहा है इस रो से जहां पर वैग्यानिकों का होसला अवजाई किया गया पीम मोदी के ओर से संबोधन मेंं उन्होंने कहा कि जितनी तारी igual की जाए वैग्यानिकों की वो कम होगी जितना अभिनंदन किया जाए वो कम होगा क्योंकि बड़ी उपलब धी वैग्यानिकों को मिली है जहां पर उन्होंने चंद्रियान्थ्री को चांद पर भेजा है और अब चांद हमारा है तीन बड़ी गोशनाए पीम मोदी के और से सम चांद पर बेजने में भारत को एक बड़ी सफलता मिली थी इसके साथ ही पियम मोदी ने चांद पर जो दो जगों का नाम रखा है उसे लेकर भी आपको जानकारी